सुप्रभाद बच्चों यह हैं आपकी हिंदी की क्लास और आज की हिंदी की क्लास में नीलम मैं आपको याख कराने चा रही है कवीता हिंदी की कवीता शिष्टाचार कवीता शुरूर करने से पहले मैं आपको कवीता की नाम का अर्थ बताती है शिष्टाचार का मतलब होता है अच्छा अच्छा जो हम दूसरों के साथ अच्छा व्यभार करते हैं जो हमारे एटिकेट्स होते हैं जैसे अगर कोई आता है तो हम उसको गुद मॉर्णिंग, गुद आफ्टरनून या नमस्ते या प्रणाम या नमस्तार होते हैं यह क्या होते हैं हमारे शिष्ट आचार होते हैं यह हमारे अच्छे आचार होते हैं जो हमें ममी पापा सिखाते हैं ठीक है तो जो ममी पापा हमें सिखाते हैं तो हमें ममी पापा भी आदर सम्मान करना चाहिए तो चले अपनी कवीता शुरू करते हैं कविता स्टार्ट करने से पहले मैं हम आपको अपना परिचय बताती है कि आपको अपना परिचय देना होता है तो आज भी कविता शुरू करने से पहले मैं हम आपको बताएंगे कि आपको अपना परिचय कैसे देना है सूप्रभार मेरा नाम परी है मैं कख्षा केजी में पढ़ती हूँ आज मैं आपको एक सुन्दर कवीता सुनाने जा रही हूँ मेरी कवीता का शिर्षक है शिष्टा जार माता पिता को करो प्रणाम जीवन सफल हो जाता है कितना भी मुश्किल हो काम छट से सब बन जाता है इनके चर्णों में सब सुखधान छो तो सब मिल जाता है सम्मान करो जीवन भरिन का ये शिष्टा चार बताता है धन्यवाद तो बच्चों आपने देखा मैंने आपको एक कवीता कैसे आक कर आई है ऐसे ही हम इस कवीता को दुबारा दोहराएंगे चले फिसे शुरू करते हैं अब दुबारा से आप अपना परच्चर देंगे और उसके बाद आप फिसे कवीता शुरू करेंगे माता पिता को करो प्रणाम जीवन सफल हो जाता है कितना भी मुश्किल हो काम छट से सब बन जाता है इनके चर्णों में सब सुब्धान छो तो सब मिल जाता है सम्मान करो जीवन भरेंगा या शिष्टाचार बताता है बाए बच्चों आपको इस कवीता को बहुत अच्छे से याद करना है और इस कवीता की एक छोटी सी वीडियो बना के अपनी क्लास्टीचर में आपको सेंड करना है बाए बच्चों